अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम Arish अफजल है और मैं अभी M B B S second year में हूँ। Atal Bihari Vajpayee institute of medical science, doctor Ram Manohar Lohia hospital, new Delhi. और मैंने अपनी eleven twelfth Jamia senior secondary school से किया है और मैं आज आपको नीट जर्नी के बारे में बताऊंगा अपनी। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं अपना एलेवेंथ जो है एलेवेंथ ऐसे ही कर रहा था बगैर कोचिंग के। और जैसा कि मैं बता रहा हूँ आपको कि टेंथ का जो सिलेबस है और एलेवेंथ का जो सिलेबस है बिल्कुल अलग है। अलग तो होगा ही खैर, लेकिन जो है लेंदी काफ़ी सिलेबस है, सिलेबस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो मैं सोच रहा था उसको एलेवेंथ की टेंथ की तरह, पर मैं जब आया एलेवेंथ में देखा तो सिलेबस काफ़ी ज़्यादा है। पर मैं यही सोचा कि चलो खुद से कर लूँगा, लेकिन मुझसे हो नहीं पाया खुद से। और मेरे जो है फ़िज़िक्स वीक रह गई, बाकी तो सब्जेक्ट ठीक ही थे लेकिन मेरी फ़िज़िक्स वीक रह गई थी। तो बहुत सारे स्टूडेंट जो मेरे कोचिंग कर रहे थे, एलेवेंथ से ही कोचिंग कर रहे थे वो शहर में ही, उन्होंने बताया कि एक जो अनीस सर हैं Sahar Institute में, काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं, काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड वे में और जो है आसान बनाते हैं उसको। तो मैंने कहा मेरी फ़िज़िक्स भी वाकई वीक ही थी, तो मैं सोचा एडमिशन ले लेता हूँ Sahar Institute में। तो मैंने Sahar Institute में एडमिशन लिया। तो फर्स्ट जो लेक्चर था अनीस सर का था वहाँ पे, तो उन्होंने बहुत मोटिवेट किया, बड़ा अच्छा लगा मुझे कि यार वाकई बड़ा आसान है। और मैं जब जब वहाँ पे एडमिशन लेने के बाद पढ़ने लगा तो वाकई मुझे लगा यार मुझे यहाँ एलेवेंथ से ही एडमिशन ले लेना चाहिए था। और मैं जो है मेरा ड्रॉप इसलिए हुआ क्योंकि मैंने मुझे ऐसा लगता है कि मैंने एलेवेंथ में सही से नहीं पढ़ा, इसलिए मेरा ड्रॉप हुआ। क्योंकि मैं जो ट्वेल्थ में पढ़ाई कर रहा था बोर्ड के लिए थोड़ी कर रहा था, पर नीट के लिए ज़्यादा कर रहा था। तो मैंने नीट के लिए तो अच्छा पढ़ लिया था, मुझे तो ऐसा लग रहा था कि मेरा फ़र्स्ट टाइम में ही हो जाएगा, पर ठीक है नहीं हुआ, अच्छी बात है। हो सकता है मुझे अच्छा ही कॉलेज मिल रहा हो, जैसा कि आज मिला है मुझे, बड़ा अच्छा लग रहा है मुझे यहाँ की मैं Atal Bihari Vajpayee institute of medical science से पढ़ रहा हूँ, वो भी दिल्ली का है, बहुत बेहतरीन है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि Sahar Institute जो है काफ़ी हेल्प किया। वहाँ पे टीचर्स जो थे, बायो के जो टीचर हैं हमारे राज सर जो ज़ूलॉजी पढ़ाते हैं, वो एम्स से पढ़े, एम्स में डॉक्टर हैं तो वो पता ही है आपको। और दूसरे जो बॉटनी के टीचर हैं खालिद सर, वो भी बहुत ज़बरदस्त पीएचडी कर रखी है उन्होंने जामिया जामिया से, तो पढ़ाते भी बहुत अच्छा हैं। और जो हमारे केमिस्ट्री के टीचर हैं जो संजय संजय सर हैं, उनकी तो ट्रिक का नाम ही है Sanjay Kumar trick, S K trick, S K T, तो बहुत अच्छा। उन्होंने ऑर्गेनिक ऐसी पढ़ाई जो मेरी एलेवेंथ में ऑर्गेनिक काफ़ी वीक थी, उन्होंने ट्वेल्थ में ऐसी पढ़ाई ऑर्गेनिक कि मैं ऑर्गेनिक के क्वेश्चन जो है बगैर पेन के सॉल्व करता था। कितने भी स्टेप वाइज क्वेश्चन हो, पाँच छः स्टेप में क्वेश्चन हो, लेकिन मैं बगैर पेन उठाए सारे क्वेश्चन करता था। मोस्ट ऑफ क्वेश्चन तो ऐसे ही होते थे, बहुत कम ही पेन चलाना पड़ता था प्रैक्टिस के बाद। मैंने अपनी ट्वेल्थ में बहुत मेहनत की, मैंने घर ही नहीं गया ट्वेल्थ में, तो एक ही दो बार घर गया था बस पूरे साल में।
तो मैं जब नीट का अपना पेपर दे रहा था, फ़र्स्ट टाइम जो है मेरे नीट का पेपर हुआ था, उसमें मैं अपना सिर्फ ट्वेल्थ करके गया था और एलेवेंथ की बायो करके गया था, क्योंकि मुझे एलेवेंथ में और मेरी केमिस्ट्री और फिज़िक्स काफ़ी वीक थी, तो मैं उसे छुआ भी नहीं था, बहुत थोड़ा सा पढ़ा था बस, कुछ कुछ सब्जेक्ट, कुछ कुछ चैप्टर। बाकी मैं एलेवेंथ की बायो और ट्वेल्थ का पूरा सिलेबस करके गया। तो पर मैं मेरे सिक्स फोर सिक्सटी मार्क्स आए थे। तो मैं सोचा कि यार अब तो बहुत करीब है, चलो बहुत सारे स्टूडेंट जिन्होंने दिया था से ज़्यादा थे मेरे मार्क्स फ़र्स्ट टाइम में, तो, तो मैंने सोचा एक साल और करते हैं। तो दूसरी साल जो मैंने पढ़ाई की उसमें मैं तो बिल्कुल पूरी साल भर घर नहीं गया और सात से आठ घंटे कोचिंग के अलावा मैं पढ़ता था रोज़ आके। कोचिंग के अलावा कोचिंग होती थी तीन से चार घंटे तो हमारी, और मैं सात से आठ घंटे आके रोज़ अपना एक पैटर्न बना रखा था। जब क्लास से आया रात में बायो और सुबह में उठ के फ़िज़िक्स और केमिस्ट्री, ये मेरा पूरी साल का प्लान था कि रात में जो आया बायो पढ़ा और सुबह में या फ़िज़िक्स, जिस दिन क्लास होती थी उस दिन फ़िज़िक्स या फिर केमिस्ट्री। तो मैंने तो मेहनत काफ़ी की और जो है मोटिवेट जो हमारे टीचर थे, सबसे ज़्यादा मोटिवेट तो मेरे अम्मी ने किया और अब्बू ने किया। घर पे लोग बहुत मोटिवेट करते थे और जो कि मेरे गांव में कोई भी M B B S doctor नहीं है, तो मैं ये लगता था कि अगर मेरा हो गया तो बहुत अच्छा लगेगा, काफ़ी रिस्पेक्ट मिलेगी। और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ही हुआ, अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले तो मैं अल्लाह ही का शुक्र अदा करता हूँ कि मेरा यहाँ तक पहुँचने में अल्लाह ताला का सबसे बड़ा हाथ है, और उसके बाद मेरे अम्मी अब्बू का है, उसके बाद मेरे टीचर्स का है। सबसे ज़्यादा टीचर्स में भी मैं कहूँ तो अनीस सर का है, वाकई अनीस सर का है। उन्होंने काफ़ी जो मोटिवेट किया उसके लिए मैं उनको काफ़ी, उनके लिए काफ़ी थैंकफुल हूँ। तो उन्होंने बड़ा अच्छा किया। तो मैं आपको आज बताऊँगा कि आप क्या करें और क्या नहीं करें। सबसे पहले तो आप अपना गोल बिल्कुल सेट कर लें। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं वो सोचते हैं कि हम बायो और मैथ्स दोनों ले लेंगे तो फिज़िक्स और मतलब दोनों ले लेंगे तो आईआईटी में चले, हो सकता है इंजीनियरिंग में भी हो जाए, या अगर वहाँ पे नहीं हुआ तो नीट में हो जाएगा, या कुछ और कर लेंगे। तो मैं आपको ये कहूँगा आसानी के लिए कि आप अपना गोल बिल्कुल सेट रखें कि मतलब मुझे क्या करना है, बायो करनी, बायो से कुछ करना है या फिर मैथ्स से कुछ करना है। तो इससे आपको काफ़ी आसानी हो जाएगी, एक गोल सेट हो जाएगा कि हाँ मुझे यही करना है, एम बी बी एस ही करना है और कैसे करना है ये मैं बताता हूँ आपको। सबसे ज़्यादा जो बहुत ज़्यादा बच्चे गलती करते हैं वो ये है कि वो बहुत सारी बुक्स पढ़ने लगते हैं, कोई इसका मॉड्यूल तो उसका मॉड्यूल तो एन सी आर टी और बहुत सारी बुक्स आती हैं। तो मतलब मैं आपको ये कहूँ कि अगर आपने एन सी आर टी अच्छे से पढ़ लिया, बायो की स्पेशली, ख़ास तौर से बायो की, और अब तो फिज़िक्स और केमिस्ट्री दोनों की, ऐसा जो पैटर्न आ रहा है नीट का क्वेश्चन आ रहा है उस पर लग रहा है कि फ़िज़िक्स और केमिस्ट्री दोनों की, पर मेन जो है बायो की एन सी आर टी मैं अपने उसमें कम से कम टेन टाइम्स कंप्लीट किया था।
मेन ये मैटर नहीं है कि आप कितनी बार कंप्लीट करते हैं, मेन तो ये है कि आप पढ़ कैसे रहे हैं, उसको कैसे पढ़ रहे हैं, कैसे उसमें उससे कैसे क्वेश्चन निकाल रहे हैं, आप खुद क्वेश्चन कैसे निकाल रहे हैं, मेन मैटर तो ये है। हाँ, कई बार उसको पढ़ लेंगे तो आपको जहन में बैठ जाएगा वो। तो मेन जो बच्चे गलती करते हैं वो है कि हर कई जगह से ये क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं उधर से। आप एक बुक चूज़ कर लें, सबसे पहले तो बेस जो रखें एन सी को रखें और वही करें पूरे साल भर एन करें। एन को जितनी बार पढ़ सकते हैं आप उतनी बार पढ़ें और ख़ुद आपसे जैसे एक पैराग्राफ पढ़ा है उसमें से फिर आप खुद सोचें कि इसमें से क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। तो मैं तो ये, और उसके बाद एमसीक्यू क्वेश्चन खूब करें, एमसीक्यू सॉल्व करें, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा। एनसीईआरटी क्वेश्चन पढ़ें, क्लास के नोट्स पढ़ें और एमसीक्यू सॉल्व करेंगे, दिस इज़ इनफ. मतलब अगर इसके अलावा कोई कर रहा है तो बाकी वो खुद जाने, लेकिन मेरे हिसाब से और जो मेरे बाकी दोस्त पढ़ते हैं यहाँ पे उनके भी हिसाब से यही है कि अगर कोई एनसीईआरटी की बुक कंप्लीट करे, अच्छे से पढ़े और क्वेश्चन सॉल्व करे और अपने जो जहाँ से भी कोचिंग कर रहा है वहाँ से, जैसे शहर से कोचिंग कर रहे हैं वहाँ पे नोट्स बनवाए जाते हैं, बहुत अच्छे नोट्स रहते हैं। मेरे तो मैं तो बस नोट्स से ही पढ़ता था, अपनी फ़िज़िक्स मैंने पूरी नोट्स से ही पढ़ी है, नोट्स और सिर्फ क्वेश्चन, नोट्स और क्वेश्चन, सिर्फ क्वेश्चन करता था, सिर्फ क्वेश्चन। और ऐसे ही जैसे फ़िज़िक्स में मैं आपको बताऊँ, फ़िज़िक्स में नोट्स और क्वेश्चन मैं करता था। और केमिस्ट्री में केमिस्ट्री में मतलब मेरी ऑर्गेनिक एलेवेंथ में काफ़ी वीक थी, तो जब मैं ट्वेल्थ में पढ़ा तो काफ़ी मतलब सर ने ऐसा पढ़ाया, ट्रिक्स थी काफ़ी, और कैसे शॉर्ट तरीके से हम पढ़ सकते और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो मैंने उसमें इतनी मेहनत की जो कि मुझे बिल्कुल भी नहीं आती थी, मैं देख के भागता था ये ऑर्गेनिक कहाँ से आ गई। लेकिन जब मैंने ट्वेल्थ में एडमिशन लिया तो देखा सर कैसे पढ़ा रहे हैं, उसको मैं कई सारे स्टेप में जो क्वेश्चन होता था बगैर पेन उठाए मैं पूरा पूरा क्वेश्चन सॉल्व करता था। और सर की ये बात थी कि आप वहाँ कहीं कोई से भी क्वेश्चन लेके जाएं, ऐसा नहीं है कि आईआईटी का क्वेश्चन है तो वो सर नहीं बताएंगे, तुमसे नहीं हो पाएगा, सर बताते थे। ऐसे ही फिजिक्स में भी कोई से भी क्वेश्चन लेके जाएं, सर हमेशा डाउट के लिए डाउट काउंटर होते थे वहाँ पे, डाउट डाउट सॉल्व करना। तो बायो, फिजिक्स और केमिस्ट्री में तीन ही सब्जेक्ट होते हैं उसमें, तो उन तीनों को आप कैसे पढ़ते हैं, ये बहुत सारे बच्चे ये गलती करते हैं कि मतलब बुक्स में ज़्यादातर बच्चे तो यही गलती करते हैं कि इधर से बुक पढ़ी, उस बुक से पढ़ी, उस बुक से पढ़ी, उनका सुना, इनका सुना। आप एक गोल फर्स्ट टाइम से डिसाइड कर लें कि मुझे कैसे पढ़ना है, कौन सी बुक पढ़नी है। मैं तो कहूँगा आप एन सी पढ़ें, अपने नोट्स पढ़ें और सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करें, बस इस दिस इज़ इनफ. और नीट के लिए आपको सिक्स फिफ्टी, सिक्स हंड्रेड के मार्क्स अगर चाहिए तो इतने से आप बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। और अगर आप क्लास में अच्छे से सुन रहे हैं सर क्या बता रहे हैं, जैसा कि मैं सुनता था, मैं तो बहुत ध्यान से सुनता था कि सर कैसे पढ़ा रहे हैं, हर चीज़ को नोट करता था, जो सर कहते थे, जिसे मना करते थे मैं रुक जाता था। मेन ये है कि सर क्या कह रहे हैं उसको भी फॉलो करो और अपने जो है सेट गोल सेट करो कि इतने घंटे मुझे पढ़ना है, ये काम करने है, ये काम नहीं करना है। दूसरा ये गलती करते हैं बच्चे बहुत सारे कि उनके पास जो है मेरे हिसाब से जो मोबाइल होता है वो काफ़ी गलत है। ट्वेल्थ तक तो मेरे हिसाब से उसका कोई काम नहीं है।
तो बहुत सारा, बहुत ज़्यादा टाइम उसमें वेस्ट होता है। तो मेरे पास भी मोबाइल नहीं था, मेरे जितने भी दोस्त यहाँ पे सेलेक्ट हुए हैं मैंने सबसे पूछा ये, उन्होंने भी कहा कि नहीं हमने तो, तो एलेवेंथ ट्वेल्थ में तो बिल्कुल मोबाइल घर पे ही रख दिया था अपना, और मेरे पास तो था ही नहीं, मैं रखा था क्या। तो मेन यही है कि मोबाइल जो है उसमें काफ़ी टाइम वेस्ट होता है। आप देखते हैं कि मोबाइल में डाउट सॉल्व कर लेते हैं, ये क्वेश्चन देख लेते हैं, तो होता ये है कि जब वो क्वेश्चन देखते हैं उसके साथ और कोई दूसरी चीज़ में लग जाते हैं आप, उसमें टाइम वेस्ट होता है आपको। अगर आपको नीट करना है तो आपको बिल्कुल अपना टाइम, अपना जो है गोल बिल्कुल सेट करना पड़ेगा कि हाँ मुझे ये नहीं करना है, बस दो साल के, आप दो साल का है एलेवेंथ ट्वेल्थ, उसके बाद आके यहाँ पे खूब मस्ती करें कॉलेज में, कॉलेज में तो पूरा फुल टाइम मिलता है। तो यही है, बस मैं यही कहूँगा आपको। और Sahar Institute के बारे में आखिर में कहता हूँ, पहले ही बचा बता चुका हूँ कि काफ़ी बेहतर है, बहुत सही है इकोनॉमिकली भी और एकेडमिक भी, वहाँ के बहुत अच्छे टीचर हैं वहाँ के, मैं तो मुझे तो बहुत अच्छे लगे, इकोनॉमिकली भी काफ़ी मतलब सही है। और वहाँ पे अगर कोई जैसे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है, वहाँ पे जाके डाउट काउंटर जो है, डाउट नहीं काउंटर जो है वहाँ पे जैसे मैम बैठती हैं और सर भी बैठते हैं, उनसे बात करें तो उसमें भी वो कुछ कंसेशन कर देंगे, कर देते हैं। तो बाकी यही है, all the best, best of luck.